बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
Friends नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है गुरुवार का, तारीख है 1 सितंबर 2022, भाद्रपद शुक्ल पंचमी पर चंद्रमा तुला राशि और स्वाति नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 7, शुभ रंग रहेगा सिलेटी, शुभ दिशा रहेगी ईशान, राहु काल रहेगा दोपहर को 1:30 बजे से शाम 3 बजे तक का। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह 9:30 बजे से 11:30 बजे तक का। विशेष क्या है, स्थिर योग है, ऋषि पंचमी है और विशेष रूप से स्कंद षष्ठी है और खास दिन है ऋषि पंचमी का। आपको बताएंगे खासम खास विशेष उपाय में निसंतान दंपत्ति को संतान कैसे प्राप्त होगी, उसके लिए राशिफल आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष के साथ में। कार्य क्षेत्र में मेहनत का फल मिलेगा, सामाजिक समारोह में भाग लेंगे, लंबित काम पूरे होंगे, छात्रों को मौके मिलेंगे, मित्र से सलाह लेंगे। उपाय करें कि पक्षियों के लिए चना दाल रखें, शुभ अंक 7 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। दूसरी राशि वृश्चिक यानी टॉरस की बात करेंगे। संतान से खुशखबरी मिलेगी, सेहतमंद महसूस करेंगे, रचनात्मक कामों में मन लगेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, आर्थिक स्थिति सुधरेगी। उपाय ये करें कि कागज पर हल्दी से श्रीम लिखकर पर्स में रखें, शुभ अंक 4 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। खर्चे काबू में रखें, शिक्षक छात्रों को मदद देंगे, दफ्तर में नई जिम्मेदारी मिलेगी, धर्म कर्म में रुचि लेंगे, लोग बातों से प्रभावित होंगे। उपाय ये करें कि बेसन के लड्डू भिखारी को दान करें, शुभ अंक 3 रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। चौथी राशि कर्क यानी कैंसर की बात करेंगे। रिश्तों में तनाव रहेगा, दफ्तर में काम का बोझ बढ़ेगा, हर फैसले में सतर्क रहें, नए काम सीखने का मौका मिलेगा, थकान महसूस करेंगे। उपाय ये करें कि धार्मिक चित्र पर पीले फूल चढ़ाएं, शुभ अंक 9 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। घर पर मेहमान आएंगे, व्यर्थ के विवादों से बचें, भाषा पर संयम रखें, इंजीनियर्स को बड़ी सफलता मिलेगी, संतान से खुशखबरी मिलेगी। उपाय ये करें कि बेसन से बने व्यंजन खाएं, शुभ अंक 8 रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। छठी राशि कन्या यानी वर्गो की बात करेंगे। नई घरेलू जिम्मेदारी मिलेगी, सहकर्मी मदद करेंगे, खास काम में मित्र मदद देंगे, दफ्तर में लंबित काम बनेंगे, अधिकारी मदद देंगे। उपाय ये करें कि दैनिक पूजा में फल चढ़ाएं, शुभ अंक 3 रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। आर्थिक फैसलों में सतर्क रहें, पुराने मुद्दों के प्रति चिंता रहेगी, छात्र सफल रहेंगे, कानूनी मामलों में सतर्क रहें, मित्रों के साथ में घूमने जाएंगे। उपाय ये करें कि किसी पेड़ पौधे पर हल्दी चढ़ाएं, शुभ अंक 4 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला।
आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। छात्र मन लगाकर पढ़ेंगे, नौकरी में बड़ी खुशखबरी मिलेगी, आर्थिक क्षेत्र सुधरेगा, अचानक यात्रा के योग हैं, पत्रकारों की को तारीफ मिलेगी। उपाय ये करें कि दूध में केसर मिलाकर पिएं, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। उम्मीद से अधिक लाभ होगा, प्रेमियों को शाम रसिक रहेगी, धन लाभ के मौके मिलेंगे, बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा, सेहत पर थोड़ा ध्यान दें। उपाय ये करें कि केले का सेवन करें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। नए कारोबारी मौके मिलेंगे, कामों में अधिक समय लगेगा, आर्थिक कारण से चिंताएं रहेंगी, सहकर्मी सहयोग देंगे, छात्रों का मन थोड़ा सा भटकेगा। उपाय ये करें कि राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। कारोबारी लाभ होगा, दफ्तर में कामकाज की तारीफ होगी, भाग्य साथ देगा, मित्रों के साथ में घूमने जाएंगे, धन लाभ के योग हैं, दाम्पत्य संबंध मधुर रहेंगे। उपाय ये करें कि पूजा घर में लाल पीले फूल चढ़ाएं, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। व्यापार में बड़ा लाभ होगा, आर्थिक क्षेत्र सुधरेगा, कोई खुशखबरी मिलेगी, शाम में घूमने फिरने जाएंगे और शाम पूरी घूमने फिरने में बीतेगी, समाज में मान सम्मान मिलेगा। उपाय ये करें कि धार्मिक चित्रों पर धूप दीप करें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो निसंतान दंपत्ति को संतान की प्राप्ति देगा। देखिए खास दिन है ऋषि पंचमी का। ये एक ऐसा दिन होता है जिस जिस दिन विशेष रूप से अबॉर्शन के दोष दूर होते हैं, रजस्वला जो दोष है शास्त्र में अंकित किया हुआ है वो दोष दूर होता है, और किसी भी तरीके से महिलाओं के लिए विशेष दिन है। ऐसे में आप क्या करें, सप्तऋषि और देवी अरुंधति का पूजन करें, खास दिन होता है ये। और सफ़ेद कपड़े में सात गोल फल बांधकर नाभि क्षेत्र से वार कर किसी मंदिर में चढ़ा दें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम सप्तऋषिणाम नमः, ओम सप्तऋषिणाम नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, न संतान दंपतियों को संतान प्राप्ति के निश्चित योग बनेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।